स्टार्ट करते हैं कंपिलक से। कंपिलक बॉटनिकल नेम है इसका मेलोटो मेलोटस फिलिपिनेंसिस, यूफोरबियसी फैमिली है। पर्याय है इसके कंपिलक, कर्कश, रक्तांग, रेचक, रोचनक, रक्त रंजनक और रक्तचूर्ण। क्षेत्रीय नाम बोलते हैं इसका कबीला या फिर कबीलो, ठीक है। इंग्लिश में बोलते हैं इसको इंडियन कामला रोटलेरा। स्वरूप होता है इसका मध्यम आकृति का सदा हरित वृक्ष होता है। पत्र जो होते हैं तीन से छः इंच लंबे होते हैं। पत्र का वृंत जो होता है वो एक से दो इंच लंबा होता है। पुष्प जो होते हैं वो पीत और पुष्प मंजरी छः से दस इंच लंबी होती है। फल जो होते हैं गोल होते हैं, आधा इंच व्यास के होते हैं और लाल ग्रंथ में रोम के सघन आवर्त रहता है। मसलने से ये अलग हो जाता है। इस चूर्ण को कहते हैं कबीला चूर्ण। और बीज जो होते हैं गोलाकार और कृष्ण वर्ण के होते हैं। इसका उत्पत्ति स्थान है समस्त भारत में और हिमाचल प्रदेश में कंपिलक मिलता है। परीक्षा देखते हैं कि जो कंपिलक जल में अविलय हो और ईथर अल्कोहल में विलय होता है वो अच्छा होता है। कंपिलक जो जल आर्द्र अंगुली से उठाकर यानी जल में भीगी हुई अंगुली से अगर कंपिलक के चूर्ण को उठाते हैं और कागज पर रगड़ते हैं तो पीली रेखा बन जाती है, वो कंपिलक जो होता है वो बेस्ट माना जाता है। नेक्स्ट है रस पंच अगर देखते हैं तो इसका जो रस होता है वो कटु होता है, वीर्य उष्ण है, विपाक कटु है, गुण जो है वो लघु रुक्ष स्निग्ध है, तीक्ष्ण है सॉरी। कर्म और आमिक प्रयोग देखते हैं तो ये कफ और वात का शमन करने वाला कुष्ठघ्न होने से त्वक रोगों में उपयोगी होता है, उत्तम कृमिनाशक होता है, बच्चों में बच्चों में कृमि रोगों में लाभकारी होता है। स्फीत कृमियों में ये अच्छा प्रभाव करता है और रक्त का शोधन करने वाला और गर्भ निरोधक भी होती है। गुल्म जो होता है इसका कंपिलक के चूर्ण को दो ग्राम मधु के साथ देने पर गुल्म रोग जो होता है वो ठीक हो जाता है। उदर कर्मी कंपिलक का चूर्ण घी और गुड़ के साथ देने पर पेट के जो कीड़े होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं। गुदा में अगर कंडू होती है तो कंपिलक के चूर्ण को तेल में मिलाकर गुदा में लगाने से बच्चों के अंदर जो गुदा में खुजली होती है उसमें लाभ मिलता है और ये गर्भ निरोधक के रूप में कार्य करता है। इसका अगर विशिष्ट योग देखते हैं तो कर्मी घातिनी वटिका है और प्रयोज्यांग अगर देखते हैं इसका फल है, मात्रा एक से तीन ग्राम लेते हैं। और अगर रासायनिक संगठन देखते हैं तो इसमें रोटलेरिन और आइसोरोटलेरिन प्रेजेंट होते हैं।